देश की सीमा पर तैनात देश का जवान दिन रात हमारी सुरक्षा में बिना धूप ताप ठंड की फिक्र किए डटा रहता है कि उसके देश पर कोई आंख उठाकर भी ना देखे। लेकिन जब इसी देश के नौकरशाह जो उसी की तरह देश की सेवा के लिए नियुक्त किए गए हैं, वो उसे और उसके परिवार की बेइज्जती करना शुरू कर दें तो ये बात बेहद ही शर्मनाक हो जाती है। अब तक पर्दे के पीछे जुबान के नीचे धीमे से ये फप्तियां कसी जाती थी कि फौजी फौज में पड़ोसी मौज में, लेकिन अब हिम्मत तो देखो कि वर्दी की आड़ में जिन्हें समाज की देखरेख सुरक्षा का दायित्व सौंपा गया, वो ही फौजी और उसके परिवार को इस तरह की भद्दी टिप्पणियों के साथ परेशान कर रहे हैं। इसका असर ना सिर्फ सीमा पर तैनात देश के जवान पर पड़ता है, बल्कि उसके परिवार पर भी काफी गहरा असर पड़ता है। परिवार भी शर्म से डूब जाता है, अंदर से टूट जाता है, क्योंकि एक फौजी की इज्जत की जाती है, ना कि बेइज्जती। मेरठ के शास्त्री नगर में के ब्लॉक में CRPF कमांडो सत्येंद्र चौधरी का परिवार रहता है। सत्येंद्र की तैनाती मौजूदा वक्त में Jammukashmir के बारामूला में थी और वो राखी की छुट्टियों में अपने घर आया हुआ था। कमांडो सत्येंद्र के घर के पास दरोगा जितेंद्र सिंह और सुनील कुमार किराए पर रहते हैं। सुनील कुमार निलंबित हैं, जिन पर यह आरोप है कि उन्होंने कॉलोनी को शराब का अड्डा बना दिया है। उन्होंने फौजी की पत्नी पर भद्दा कमेंट किया, जिसे वो लंबे समय तक झेलती आ रही थी। लेकिन छुट्टी पर आए अपने पति के सामने जब उसने दरोगा और सस्पेंडेड पुलिस वालों द्वारा अपने ऊपर ऐसी फप्तियां कसते देखा तो फौजी ने भी अपने आप को रोकना सही नहीं समझा। उसने इसका विरोध किया, कमांडो ने समझाया, लेकिन रात 10-11 बजे मामला शांत हो गया। परंतु पुलिस वालों ने वर्दी का रौब दिखाते हुए रात 12 बजे फौजी के घर जबरन घुसकर उसे चप्पल से पीटा, लाठी से मारा, इतना मारा कि रुकने का नाम नहीं लिया।
क्या नाम है आपका?
रेखा।
क्या हुआ था उस वक्त?
मैं ऊपर रहती हूँ, ये नीचे रहती है। तब पहले थोड़ा बहुत नीचे हुआ तो तब मैं नीचे आई तो इतना शांत हो चुका था मामला। मेरे देवर अंदर आ गया था, ये भी अंदर आ गई थी। तो फिर मैं ऊपर चली गई। फिर रात को इसने मुझे बताया, तभी बताया कि दीदी ये ऐसे धमकी दे के गए कि मतलब हम तुम्हें बाद में देख लेंगे। फिर उसके बाद हम चले, हम मैं मैं ऊपर चली गई, ये भी नीचे सो गई। उसके बाद वो बाहर से मतलब हमारा गेट अंदर से खोला उन्होंने और अंदर हमारे आ गए वो, और आके जैसे नीचे मुझे लगा तो फिर मैं भी आई ऊपर से, तो उन्होंने मतलब इतनी बदतमीजी करी कि मतलब आते ही धक्का दे दिया। मैं कह, वो फिर वो बोला कह वो फिर वो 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 कह ये वो इसे जैसे धक्का दिया तो मैंने भी उन्हें धक्का दिया, तो कहने लगे तू जानती नहीं है हमें। अब उन्हें हम जानते कि पहले, क्योंकि वो निकलते बढ़ते हैं तो हम जानते। फिर इसने मुझे बताया दीदी ऐसे ऐसे मुझसे बदतमीजी कर रहे हैं ये इतने दिन से। मैं बोली चल कोई बात नहीं, जब वो आएंगे, क्योंकि वो रहते नहीं, अकेली रहती है ये सास के पास। मैंने कि तब वो आएंगे तुम बताना, अब बहन तू मत बता, अपने बच्चे बचाने हैं। तो फिर भी उन्होंने मतलब सुनी नहीं, इसे भी उसे भी इसे धक्का दिया। और जो भी मतलब इसने बताया कि मतलब मेरी सेफ में ताला तोड़ा और मेरी ज्वेलरी मेरे पिस्टल ले गए निकाल के मेरे उसकी पति की।
तो वो भी सब कुछ हुआ। फिर मैं भी देखा पूरा मोहल्ला है वहाँ पे, पूरा पूरा मोहल्ला बोल भी सकता है और बता भी सकता है और देखा भी है। जिस तरीके
कितनी बार ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं कि वो जो दरोगा हैं सस्पेंडेड भी हैं, ऑन ड्यूटी भी रहते हैं, तो कितनी बार आप बता सकते हैं कि महिलाओं के साथ वो छेड़छाड़ वाली घटनाएं करते रहते हैं?
उनका तो रोज का ही है, रोज का तमाशा है उनका बोलने का। रोज दारू ड्रिंक करते हैं और बदतमीजी करते हैं वो। ना वहाँ से कोई बाइक, अगर उन्होंने सीधी बाइक खड़ी कर रखी है, अगर उन्होंने ये भी कह दी किसी निकलने वाले ने भाई तूने बाइक कैसे खड़ी कर रखी है, तब भी ये बोलते हैं कि तेरे बाप का रास्ता है। वो अपनी वर्दी की धौंस दिखा दे। उस दिन भी यही बोला था कि साले तू मुझे जानता नहीं है। मेरे देवर को इतनी बुरी तरह घसीटते ले गए कि मैं बता नहीं सकती। चप्पल लेके जो सस्पेंड है उसने चप्पल लेकर मेरे देवर की छाती पे बैठ के जब उसने चप्पल मुंह पे चप्पल बजाई, हमने इतने हाथ जोड़े, इतने वो करे, पर वो माने नहीं। और उसने उस, मैंने इसे उससे कहा भाई हम तेरे माफ़ी मंगवा लेंगे, तेरे पैर तक चटवा देंगे, फिर भी उन्होंने मेरे देवर को छोड़ा नहीं। मैं कुछ नहीं चाहती, मैं इंसाफ चाहती हूँ। और मेरी सास को और मेरी बहन को, इसे मेरी दुरानी को इतनी बुरी तरह इतनी गलत जगह मारा कि जो हम बता नहीं सकते। जो आदमी, और मैं क्या बताऊँ, पेशाब करने तक वो परेशान है, उससे ज़्यादा क्या एक लेडीज परेशान होगी। आदमी उसका अब jail में बैठा दिया। अब तुम बताओ हम ये लेडीज कहाँ जाए? कोई आदमी हमारे घर में इतना है नहीं, वही हमारे करने धरने वाला था, वही हमारे jail में बैठा दिया। मेरे देवर को मिलने तक नहीं दिया, हमें नहीं मिलने तक दिया। अब हम बताओ हम क्या, हम क्या करें? पीपीएस के पास कम से कम भी वो थे, खचेड़ते हुए इतनी बुरी तरीके से ले गए। हमने हाथ में तो खूब जोड़े, हमारे भी हाथ इतनी बुरी तरह पकड़ लिए उन्होंने कि मतलब हमारे भी हाथ दुखे हुए हैं। मैं जैसे ऊपर से आई, चोट तो इनके मरी थी, पर मेरे वो मेरे हाथ इतना बुरी तरह पकड़ लिया उन्होंने और बोलने लगे तू जानती नहीं अभी तक, तू हमारी ताकत नहीं जानती, इसकी गर्मी निकालेंगे। इतनी बुरी तरीके से पीटा है उन्होंने। आप चलो मैंने नहीं देखा, पेपर में दे रखा है कि किस तरीके से उनके नील है, किस तरीके से उनकी बॉडी पे सब कुछ दे रखा है, वो तो सारी दुनिया जानती है, हैं? मतलब नंगे खड़े हैं उसमें, वो तो सारी दुनिया देख रही है। हमने तो कोई बना नहीं दिया, हमने कोई लिपस्टिक से किसी चीज से निशान नहीं बनाया। वो जानते हैं वो कैसा झेल रहे हैं और कैसा उनके उनमें बीतती है। उनके उनके बदन पर कपड़े तक के नहीं छोड़े। ए, एक देश के जवान की ये ये हालत है आज यहाँ। मेरे मोहल्ले में आके सबसे पूछ सकते हो तुम कि वो कैसा है मेरा देवर। और मैं सबकी गवाही, जितने भी तुम कहोगे, मैं सारी औरतों की मैं गवाही दे सकती हूँ और मैं खुद गवाह हूँ इस केस की। सर मैं जब कुछ भी हो जाए, पर मैं अपने देवर, जो मेरा जवान है देश का मेरा देवर, मैं उसके लिए इंसाफ चाहती हूँ और मैं कुछ नहीं चाहती। क्योंकि आज इस ये औरत है, आज के जब जब देश के जवान की औरत के साथ ये हाल है तो आम औरत की क्या हालत होगी, ये तो आप सभी जानते हैं। क्योंकि हर आदमी मिलिट्री में फौज में नहीं होता, हर आदमी देश का रक्षक नहीं होता। क्योंकि बहुत भी कोई कोई मजदूर है तो कोई रिक्शा चला रहा, कोई कुछ चला रहा, क्योंकि सबके साथ ये मैं बस ये चाहती हूँ, हाथ जोड़ के विनती है कि मेरे देवर को इंसाफ मिलना चाहिए और इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं जानती।
पहले तो वर्दी की धौंस दिखाकर पुलिस वालों ने फौजी की पत्नी को परेशान किया और विरोध करने पर फौजी के साथ मारपिटाई की और रंजिश भी निकाली। इतना ही नहीं बल्कि देश के जवान के साथ इतना बदसलूकी भरा बर्ताव किया, उसे सड़क पर घसीट कर बेइज्जत किया। बीच बचाव में उसकी पत्नी पर पुलिस वालों ने हाथ उठाया, उनकी माताजी पर भी हाथ उठाया और जब अपने माता पिता और दादी पर जुल्म होता देख CRPF जवान के लड़के ने वीडियो बनाने का प्रयास किया तो उसे भी इतना मारा कि उसके पैर में अब तक चोट है। आप ध्यान से देखिए कि एक CRPF जवान की पीट पीट कर क्या हालत की गई।
क्या नहीं हाँ, मेरा थप्पड़ मारा खट दे थप्पड़। इतना फिर जो फिर इधर मेरा भाई भी आ गया मुझे बोला क्या हुआ किस लिए मार रहे मेरे वाइफ बोले मेरे वाइफ को भी धक्का दे दिया उन्होंने मेरी मम्मी को धक्का दिया। और मेरे को मेरे को पीटते हुए लाए वहाँ से। हाँ, मौके पे से ही? ये हाँ वहीं से ये, ये पूरा पूरा कल वहाँ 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 जाकर वहाँ जाके देखो ना क्या नाम है इसका आ, इसकी मेरा मोबाइल मेरा मोबाइल की मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था। रिकॉर्डिंग कर रहा था मेरे बच्चे को जो ना मेरे बच्चे को जो था उन्होंने थप्पड़ मारा और मेरा मोबाइल छीन लिया। अभी तक मेरा मोबाइल नहीं मिला जिसमें मेरी रिकॉर्डिंग हो रही थी।
आपको बता दें कि फौजी पर यह झूठा आरोप लगाया गया है कि उसने खाने की डिलीवरी देने आए स्विगी बॉय के साथ गाड़ी हटाने को लेकर मुंह भाषा की। साथ ही फौजी ने डिलीवरी बॉय विवेक का फोन भी लूट लिया। जबकि विवेक अगर खाना लेकर आया था तो सवाल यह है कि वो यूनिफॉर्म में क्यों नहीं था। वीडियो में आप देख सकते हैं कि वो यूनिफॉर्म में नहीं है, उसने स्विगी की टी शर्ट तो बिल्कुल नहीं पहनी है। दूसरा सवाल ये कि कोई फौजी जो कि छुट्टी पर आया हो वो अपने ही घर के सामने किसी के साथ लूटपाट क्यों करेगा। हालांकि फौजी सत्येंद्र को पीट पीट कर Medicalthana ले जाने के बाद उस पर तीन घंटे बाद लूट की लगी धारा भी हटा दी गई। सवाल ये है कि अगर लूट हुई थी तो धारा क्यों हटाई गई?
रेनू।
क्या हुआ था?
वहाँ पे मोहल्ले में तीन दरोगा रहते हैं रेंट पे। वो आए दिन ड्रिंक करते हैं, नशा करते हैं, आती जाती लड़कियाँ, औरतें उन्हें उल्टे सीधे कमेंट करते हैं। उन्हें कोई कुछ इसलिए नहीं कह पाता क्योंकि वो पुलिस की धौंस दिखाते हैं, वर्दी की धौंस दिखाते हैं, जिसमें से एक पुलिस अफसर सस्पेंड भी है, लेकिन फिर भी आए दिन वहाँ पे वो बदतमीजी करते रहते हैं। कल परसों मेरी दीदी अपने बेटे के साथ मार्केट से आ रही थी तो उनके साथ आए दिन ये बदतमीजी चलती थी, लेकिन मेरे जिया जी अभी छुट्टी पर आए हुए हैं तो उन्होंने इस चीज़ का अपने हस्बैंड को बताया, जिया जी को बताया था कि मेरे साथ आए दिन ऐसा होता है। पर जिया जी एक गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, अच्छी पोस्ट पे हैं, तो वो खामखा की लड़ाई मोल नहीं लेना चाह रहे थे। तो तब भी उन्हें कमेंट करने पे दीदी को आवाज़ आई, दीदी उन पे चिल्लाई, तो जिया जी और मेरी मौसी जी घर के बाहर आ गए। तो उन्होंने फिर ऐसी बहस हुई दीदी की, तो जिया जी ने समझाया, उन्हें भी कहा कि भाई तुम ये कमेंटबाजी छोड़ दो, अच्छा नहीं लगता, मोहल्ले में बेटी भी है, बहू भी है, तो तुम्हें ये नहीं करना चाहिए। उस टाइम उन्होंने बीच मतलब ऐसी सुलह हो गई, वो अपने घर आ गए। फिर रात को बारह बजे वो पुलिस वाला बहुत सारे पुलिस वालों को अपने साथ घर लेके आ गया। आते ही उसने घर में तोड़ फोड़ शुरू कर दी, घर के अंदर घुस गए, जिसमें हम रोक रहे थे, दीदी वगैरह हम सब रोक रहे थे, तो वो किसी के रुकने में नहीं आए। यहाँ तक कि वहाँ भीड़ भी इकट्ठी हो गई थी। फिर जीजा जी को मारना, कुछ पुलिस वाले जीजा जी को मारना शुरू कर दिए, कुछ घर में घुस गए। घर में घुस के उन्होंने इधर से उधर सामान करा, जिसमें उनके हाथ जीजा जी की पिस्तौल लग गई। उन्होंने वो पिस्तौल लेके चले गए और जीजा जी को वहाँ से मारते पीटते ले गए, जिसमें बीच बचाव में दीदी को, उनके बेटे को चोट आई है, मौसी जी को चोट आई है, कुछ पर प्राइवेट पार्ट्स पे भी चोट है, जिसके वजह से बहुत प्रॉब्लम है। और चोट इतनी है कि बहुत ज़्यादा, उन्होंने कोई नहीं देखा, छोटा बड़ा, बस उन्होंने लाठी चार्ज कर रखी थी। मारना चालू, हम बात पूछें कुछ बात नहीं, झूठा आरोप लगा दिया कि डिलीवरी बॉय से फ़ोन छीन लेते। अगर डिलीवरी बॉय से फ़ोन, डिलीवरी बॉय था तो उसकी टी शर्ट कहाँ गई? वो स्विगी वाला बता रहे हैं, आजकल आप कुछ भी ऑनलाइन मंगाओगे तो उनके पास उनका कुछ वो टी शर्ट रहती है, कार्ड होता है, कोई ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ वो झूठा आरोप लगा रहे हैं, उन्हें फंसा रहे हैं।
तो जिस लड़के का वो बताया जा रहा है कि ये डिलीवरी बॉय, आप उसको पहले से जानते हो मतलब, या उन्होंने अपने पास से बुलाया किसी को?
उन्होंने अपने पास से ही बुलाया, सब उन्होंने अपने पास से ही करा है झूठा फंसाने के लिए, और कुछ नहीं है। वो झूठे केस लगा रहे हैं, झूठा फंसा रहे हैं, पता नहीं क्यों रंजिश निकाल रहे हैं, हमें कुछ नहीं पता उसके बारे में।
बताया जा रहा है कि स्विगी के डिलीवरी बॉय रोज दरोगा और पुलिस वालों के साथ बैठकर शराब पीते हैं। पुलिस वालों ने खुद को बचाने के लिए स्विगी बॉय विवेक को झूठा गवाह बनाया। CRPF जवान की प, प, कमांडो की पत्नी भी हमारे साथ हैं। किस तरीके का भद्दा कमेंट उन्होंने आप पर किया?
मेरे पे कमेंट उन्होंने ये किया कि मैं हाँ अपने लड़के के साथ मार्केट से आ रही थी। उन्होंने मुझे रोका और बोला फौजी फौज में पड़ोसी मौज में। इस तरीके
क्या ये पहली दफा था उन्होंने इस तरीके से कहा या अक्सर वो आपको ये कह के परेशान करते थे?
पहले कहते थे मैं अपने ये मिगी आ जाएंगे तब मैं बताऊंगी, मेरे पति छुट्टी आ जाएंगे तब मैं बताऊंगी उनसे। तो मैंने फिर उनसे बताया, उन्होंने कहा कि चल बात कर लूँगा, मुझे चुप करा दिया उन्होंने। फिर परसों उस दिन जिस दिन उन्होंने ये करा है मेरे साथ में, फिर मैंने उनसे मैं उससे बात कर रही, जब उन्होंने मेरे से कहा मैं उससे बात, मेरी आवाज़ तेज़ सुनकर मेरे पति अंदर आ गए, बाहर आ गए, मेरी सासू माँ आ गई, मेरा बेटा आ गया। उन्होंने उनके मेरे पति ने समझा दिया, क्योंकि मिलिट्री वाले हैं वो नहीं चाहते लड़ाई झगड़ा हो कुछ भी। तो उन्होंने उसे कही बोले ठीक है, समझौता हो गया था। फिर बोले देख लेंगे तुझे बाद में। फिर वो अपने वहाँ घर चले गए, हम अपने अंदर घर में आ गए। बारह बजे के करीब आठ दस लोग कुछ वर्दी में थे, कुछ सिविल ड्रेस में थे, मेरे घर के अंदर आए, मेरे साथ मारपीट करी, मेरे बच्चों के लड़के के मम्मी मेरी माँ जी हैं उनके साथ मार, नशे में धुत थे बिल्कुल।
क्या वो लोग नशे में धुत थे?
मेरी माँ जी के साथ में करी, सारा सामान तोड़ फोड़ कर दिया, मेरी सेफ अलमारी तोड़ के उसका, उसमें से मेरे पति की लाइसेंसी पिस्टल थी, उसे लेके और मारपीट करके मेरे पति के साथ मारपीट करते हुए घसीटते हुए ले गए। मैं छुड़ाने की कोशिश करी, मेरे मेरे हाँ मेरे भी देखो हाथ में चोट है, डंडा मारा इस तरीके से मैंने बचाव किया, मेरी उंगली देखो ये निकली हुई है।
आपके बेटे की भी चोट आई है?
मेरे बेटे का ये चोट, वो रहा मेरा बेटा।
यहाँ आप देख सकते हैं। क्या आप क्या कहना चाहते हो उस टाइम पे कि किसने आपके ये जो चोट लगी है, कैसे लगी है?
ये जब मैं वीडियो बना रहा था तब पापा ने कहा था वीडियो बना ले, देख ले बहुत बुरी तरह मार रहे हैं। तो जब मैंने वीडियो बनाया तो उनमें से एक जो एसआई थे बड़े अफसर जितेंद्र जी, उन्होंने मेरे मुक्का मारा, यहाँ पे मुक्का मारा था और मुझसे मोबाइल छीन लिया था। और जब मेरे पापा को घसीटते हुए ले जा रहे थे और तब मेरे मम्मी बीच बचाव में आई थी तो मेरे मम्मी के हाथ पे डंडा मारा और जब मैं और मुझे ही भगा रहे थे, भग जा भग जा, फिर मेरे पैर पे डंडा मारा इन्होंने।
जवान सत्येंद्र पर स्विगी बॉय से लूट करने का आरोप लगा, जबकि मोहल्ले वालों का कहना है कि कोई डिलीवरी बॉय वहाँ आया ही नहीं। मतलब पुलिस वालों ने रस्सी का सांप बनाया। पुलिस वालों ने फौजी की पत्नी के साथ बदसलूकी की, लगातार उस पर फफ्तियाँ कसी। इसका विरोध जब सत्येंद्र ने किया तो आपसी रंजिश भी उन्होंने घर में घुसकर निकाली। करीब रात 12 बजे फौजी के घर में घुसकर मारा पिटाई की। सत्येंद्र की लाइसेंस रिवॉल्वर से पुलिस वालों ने गोली चलाई, जिसका सबूत मोहल्ले वाले दे रहे हैं, लेकिन इल्जाम फौजी पर लगा दिया गया। तो जैसे कि आप जानते हैं कि CRPF के जवान पर एक लूट का झूठा आरोप लगाया है पुलिस वालों ने, जिनमें कि एक निलंबित है, एक ऑन ड्यूटी रहते हैं। यहाँ पे मोहल्ले के इतने सारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं जो सब CRPF कमांडो के फेवर में बोल रहे हैं, क्योंकि वो पूरी तरीके से निर्दोष हैं। एक एक करके जानेंगे कि पुलिस वालों का क्या यहाँ पर व्यवहार रहता है, कितने परेशान हैं यहाँ के लोग। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम उषा है।
क्या कहना चाहते हो आप?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि इतना उत्पीड़न करा इन्होंने, औरतों को मारा, और जो हम भी गए तो हमसे कह रहे तू इनकी दलान है, तू क्यों आई, तू भाग यहाँ से भाग। इतने अपशब्द बोले, इतने अपशब्द बोले इन्हें पुलिस वालों ने, औरत पे हाथ उठाया, लड़के पे हाथ उठाया, मारा, माँ तक को मारा उनकी, है। और मतलब खींचते ले गए, वर्दी का फायदा उठा रहे सारे पुलिस वाले, नहीं कह रही मैं, कुछ पुलिस वालों ने वर्दी का फायदा उठाया है।
जो जिन पुलिस वालों का नहीं,
हमारे सामने, हमारे सामने कुत्ते की तरह खींच के ले गए कप्तान उसको, कमांडो को, मेरे सामने मैंने देखा, वहां तक भाग के ले गए हैं, कपड़े तक एक कच्छे में लेके गए उस लड़के को। ये अच्छी बात है क्या? मुझे गुस्सा आ रहा है पुलिस वालों के ऊपर। वैसे ही रक्षक भक्षक बने हुए हैं हमारे मोहल्ले में आके, ऐसे एक एक औरत इनकी लुगाई को कपड़े तक फाड़ दिए, ब्रेजर तक दिखाई दे रही थी औरत की। हमने फोटो खींचा, हमारा मोबाइल खींच लिया, पुलिस वाले थे इसलिए।
नहीं, पुलिस का व्यवहार हमें सही नहीं लगा।
हमें नहीं अच्छा लगा बिल्कुल।
मैं मैं यहीं रहती हूँ सी ब्लॉक में, kblock में, कुसुमलता शर्मा नाम है मेरा। मैं ये कहना चाहती हूँ, पुलिस वाले बारह बजे आने की कोई तुक नहीं होती, उनके पास कोई कागज़ नहीं, कुछ नहीं, बिना इन्फॉर्मेशन क्यों आए घर में वो?
जी लेडीज कांस्टेबल थी?
नहीं, कोई नहीं था, कोई नहीं था, उन्हें आना नहीं चाहिए था। परिवार रह रहा, पति पत्नी रह रहे, किस उस अवस्था में पड़े घर में, ये सोचने वाली बात है। आज इनके घर में, कल मेरे घर में भी आएंगे, और आ चुके पहले एक बार ये, लेकिन फिर हमने समझौता कर लिया जैसे भी था। इनमें अब इनका कुछ और कुछ करना चाहिए, मोहल्ले में इस तरह नहीं कर रहना चाहिए।
आपके
हम तो ये कह रहे हैं इनके साथ में कैड़ी से कैड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। घर में इन्होंने अब सारी अपने हाथ में ही कानून लेकर घर में कैसे इतना हमला कर दिया और हथियार सेफ में से निकाल के ले गए और लड़का फंसा दिया वो।
ये डिलीवरी बॉय का जो बार बार नाम आ रहा है कि यहाँ पे कोई स्विगी का डिलीवरी बॉय आता है, ऐसा कोई है?
में खाते होंगे एक साथ जी, हमने तो कोई देखा ना, पीते खाते होंगे।
आगे आइए सर। हाँ जी, और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे।
हाँ है वीडियो, वीडियो है इनके भाई।
आपके क्या नाम है सर?
मेरा नाम रजनीश शर्मा है।
आप मौके पे थे उस वक्त?
नहीं मैडम, मैं सो रहा था, लेकिन मेरी धर्मपत्नी मौके पे थी, उन्होंने पूरा साक्ष्य देखा है, पूरा इन्होंने ही मुझे पूरा वृत्तांत बताया है। और एक वीडियो पूरे चलन में है, मैं आपको वीडियो भी दे दूंगा। ऐसी कोई घटना हुई नहीं, इस दरवाजे की घटना है। समझौता करा के वो जो कमांडो हैं सत्येंद्र सांगवान, उनकी मम्मी ने उन्हें भेज दिया था सबको। दस बजे ये लोग चले गए, पता नहीं, लेकिन ये जो निलंबित दरोगा हैं और जितेंद्र जी जो दरोगा हैं, इनकी ईगो इतनी हर्ट हो गई कि हम दरोगा हैं और ये हमसे नहीं दबा या हुआ। रात को बारह बजे दल बल के साथ बीस तीस पुलिस वालों के साथ अंदर घुसे हैं, सारी महिलाओं को मारा है, बच्चों को मारा है और टोटल उत्पात मचाया है और यहाँ से घसीटते हुए ले गए हैं बुरी तरीके से। और जो भी मोहल्ले वाला बोला उसको भी उन्होंने धमका के और मारने की धमकी देकर गए हैं। बल्कि एक मोहल्ले में हमारे अगली में बोले तो उनको तो एक घंटे बाद उठाने भी आए हैं दोबारा से। हाँ जी
इस तरीके का व्यवहार जो यहाँ पर किया जा रहा है पुलिस वालों के द्वारा, जैसे कि साफ बोल रहे हैं कि रक्षक भक्षक बन चुके हैं, तो क्या पहले भी यहाँ पे बताया जा रहा है कि फब्तियां कसते हैं और महिलाओं को परेशान?
बिल्कुल मैडम, आते जाते यहाँ एक्चुअली शराब का अड्डा बना हुआ है। एक तरुण वकील साहब हैं, उनका मकान है, वो हमेशा ऐसे ही लोगों को मकान देते हैं, किसी फैमिली को मकान नहीं देते। ये चार दरोगा है और नीचे स्विगी बॉय जो है ना, जिनने लूट का झूठा मुकदमा लगाया है, वो भी इसके नीचे ही रहते हैं। खुद उसका वीडियो छह महीने से यहाँ रहता, हंगार रहा है वो मुंह से। और मैडम इन्होंने दारू का अड्डा बना रखा है, रोज नई नई यहाँ पर जितने भी होते हैं, महिलाएं खड़ी हैं, मेरी माताएं बहनें, मैं नहीं बता सकता, लड़कियां भी आती हैं यहाँ पर। यहाँ पर मतलब देह व्यापार भी साला यहाँ पर होता है। और इस तरीके से इन्होंने माहौल बनाया हुआ है कि मतलब अपने रौबीला यहाँ से लेके वहां तक बाहर ठेले वाले खड़े हैं। मैडम आप किसी से भी पूछिए, फ्री खाते हैं, किसी को पैसा नहीं देते, इस तरीके का माहौल बनाया हुआ है।
तो इस तरीके का माहौल पहली बार तो नहीं, पहली दफा ये ऐसा केस नहीं सामने आया।
नहीं मैडम, छह सात मैडम बहुत कंप्लेंट की, लेकिन हमारी कौन पुलिस प्रशासन में सुनता नहीं है।
क्या आप लोगों ने पहले कभी कंप्लेंट करने की कोशिश नहीं की?
पहले भी की है, एक दरोगा निलंबित भी है इसी कंप्लेंट के आधार पर। हाँ जी
और, और बताइए, आप क्या कहना चाहते
नहीं, मैंने उस दिन काफ़ी रोने की आवाज़ लेडीज़ों की काफ़ी तेज़ तेज़ जा रही थी, तो मैं बाहर निकल के आई वाकई, तो मतलब लेडीज़ों के संग बहुत बुरा व्यवहार हो रहा था। बस मेरे मैं बस अकेली थी, कोई नहीं था, मैं फिर लौट के अंदर चली गई।
हैं? मोहल्ले के लोग आक्रोश से भरे हुए हैं, उनके अंदर गुस्सा है कि रक्षक अब भक्षक बन चुके हैं। किस हद तक गिरकर देश के जवान के साथ कितना बदसलूकी भरा बर्ताव किया जा रहा है। मोहल्ले के सभी लोगों का कहना है कि दरोगा और निलंबित पुलिस वाले ने गली का माहौल खराब किया हुआ है। जिन पर सुरक्षा का जिम्मा है वही रात को शराब गटक कर कमरे में महफिल सजाते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि पुलिस वालों के पास लड़कियों का भी आना जाना लगा रहता है।
का व्यवहार जो यहाँ पर किया जा रहा है पुलिस वालों के द्वारा, जैसे कि साफ बोल रहे हैं कि रक्षक भक्षक बन चुके हैं, तो क्या पहले भी यहाँ पे बताया जा रहा है कि फप्तियां कसते हैं और महिलाओं को परेशान?
बिल्कुल मैडम, आते जाते यहाँ एक्चुअली शराब का अड्डा बना हुआ है। एक तरुण वकील साहब हैं, उनका मकान है, वो हमेशा ऐसे ही लोगों को मकान देते हैं, किसी फैमिली को मकान नहीं देते। ये चार दरोगा है और नीचे स्विगी बॉय जो है ना, जिनने लूट का झूठा मुकदमा लगाया है, वो भी इसके नीचे ही रहते हैं। खुद उसका वीडियो छह महीने से यहाँ रहता, हंगार रहा है वो मुंह से। और मैडम इन्होंने दारू का अड्डा बना रखा है, रोज नई नई यहाँ पर जितने भी होते हैं, महिलाएं खड़ी हैं, मेरी माताएं बहनें, मैं नहीं बता सकता, लड़कियां भी आती हैं यहाँ पर। यहाँ पर मतलब देह व्यापार भी साला यहाँ पर होता है। और इस तरीके से इन्होंने माहौल बनाया हुआ है कि मतलब अपने रौबीला यहाँ से लेके वहाँ तक बाहर ठेले वाले खड़े हैं। मैडम आप किसी से भी पूछिए, फ्री खाते हैं, किसी को पैसा नहीं देते, इस तरीके का माहौल बनाया हुआ है।
अभी सब देखा जो इन्होंने करा है, घर पे आकर दरवाजे पे आकर उन्होंने मारपीट करी पुलिस वालों ने। ये बार बार अंदर जा रहे, फिर भी अंदर बढ़ बढ़ के बाहर, अंदर से बाहर निकाल निकाल के मारपीट कर रहे। फिर यहाँ से वहाँ तक ही खचेड़ते हुए लेके गए, मारते हुए गए। और तो पता आदमी का कोई भी हक नहीं पड़ता मारने का, इनको भी मारे। हाँ।
बहुत बहुत शरीफ बच्चा है और चौंतीस पैंतीस साल से हम एक साथ ही रहते हैं। हाँ तो कोई ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन ये दुर्घटना ज़बरदस्ती हुई है।
मैम सबसे बड़ी बात तो ये कि जब सारा मैटर साढ़े दस ग्यारह बजे क्लोज हो गया था तो बारह साढ़े बारह बजे दोबारा आने का क्या मतलब था? ठीक है, it means जो टाइम था उस दौरान सारी कुछ प्लानिंग करी गई, सब कुछ प्लान करके वो दोबारा घर पे आए, दोबारा घसीटते लगे, तो इस बात का औचित्य क्या बैठता है? दूसरी बात, मैंने देखा था जो उनकी माजी है, उनकी माजी के साथ जिस तरह से व्यवहार हो रहा था वो रियली शर्मनाक था। वो एक पुलिस वाले को किसी तरह शोभा नहीं देता, लेडीज पुलिस नहीं थी, नहीं जिस तरह से वो गिरी पड़ी थी नीचे हमारे सामने, हमारे सामने, वो रियली बहुत शर्मनाक था। This very bad, very bad.
और ये जो कह रहे हैं कि वर्दी फटी हुई थी, वर्दी किसी ना तो दरोगा की फटी हुई थी, क्योंकि मैं बारह बजे जब वो हमारे वहाँ तक आ गए हैं तब हमने देखा, मैं उठी, मेरी नींद खुली तो मैं नीचे आया, मैंने देखा कि वर्दी तो किसी की फटी हुई नहीं थी, सब कांस्टेबल वर्दी में थे। और दरोगा कह रहा था कि इन्होंने हमें पिस्टल दिखाई है। अब ये हमने देखा नहीं कहाँ दिखाई है, क्योंकि हम तो वहाँ से शामिल हुए, लेकिन वो अब उसके आधार पर किसी ने हाथ भी नहीं लगाया इसी वजह से कि भाई चलो गैर कानूनी काम हुआ वो अपने स्तर से करेंगे। लेकिन जब बाद में केस का पता चला कि वो अब ज़बरदस्ती घुसे हैं यहाँ के अंदर, तब उस बात का सुबह पता चला है हमको।
पुलिस को ये अधिकार किसने दिया कि आप घर से किसी व्यक्ति को निकाल के मारपीट करते हुए ले जाएं, वो भी बिना किसी महिला कांस्टेबल के? अगर आपको घर में घुसना ही था, कोई सौ नंबर पर रिपोर्ट थी, तो आप घर में कैसे घुस गए बिना किसी महिला कांस्टेबल के? तो ये सबसे बड़ा पुलिस का अपराध है।
और अब हम आपको सुनाते हैं कि दरोगा जितेंद्र सिंह का अपने पक्ष में क्या कुछ कहना है।
तो मेरा पक्ष तो ये है भैया, मेरा मुकदमा लिखा गया उसमें दूसरे पक्ष से प्राइवेट आदमी के उससे।
हैं?
मैं उसकी उसकी हम उसकी जांच में गए।
अच्छा।
उसमें हमसे भी गाली गलौज की गई उन्होंने महिलाओं द्वारा और उनके घर के आदमियों द्वारा। हमारे सिपाही की वर्दी फाड़ी है।
अच्छा। ये अब महिला
तो हमने उनसे हमने तो उनसे पिस्टल मांगी ना, जो पिस्टल से डराया इन्होंने, धमकी दी जिस पिस्टल से, तो हमने तो सिर्फ पिस्टल मांगी, हमारे सामने पिस्टल दिखा रहे हैं, उसको दिखा रहे हैं।
हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा।
तो हमने सिर्फ पिस्टल की डिमांड करी थी, पिस्टल दिखा दो आप चौकी पे चलो आराम से, तो नहीं गए।
हाँ। हाँ।
तो मामला तो सिर्फ इतना था ना कि जो पिस्टल है जिससे तुम जान से मारने की धमकी दे रहे हो, तो पिस्टल को दो।
अच्छा।
अब वो पिस्टल दे नहीं रहे, महिला भी गाली गलौज कर रही है उनके वहाँ के घर के जो उनके आदमी है, जो और लोग हैं, उन वो भी गाली गलौज कर रहे हैं, वो भी हाथापाई कर रहे हैं और उसको लेके नहीं जाने दे रहे।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसने इतनी शराब पी रखी थी तो उसको चलाने के।
अच्छा, उसने शराब भी पी रखी थी?
हाँ, मेडिकल में है, मेडिकल हॉस्पिटल में हंगामा करा है डॉक्टरों के सामने उसने।
अच्छा।
पुलिस ने पूरे मामले में फौजी पर गंभीर धाराओं में तीन मुकदमे दर्ज कर दिए। दोपहर बाद CRPF कमांडो सत्येंद्र चौधरी को पुलिस ने कोर्ट में पेश भी किया। यहां से उसे न्यायिक हिरासत में ले जाते हुए जेल भेज दिया गया। लेकिन फौजी का परिवार लगातार इंसाफ की गुहार लगा रहा है। वो इस आस में बैठा है कि जो फौजी पर झूठा आरोप लगा है वो सारे दाग जल्द ही मिट जाएंगे। इस मामले की कितनी सच्चाई है, कितना इसमें झूठ है, ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल इस पूरे मामले में आगे क्या होता है इसको जानने के लिए बने रहिए फर्स्ट बाइट के साथ और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका इस मामले पर क्या कहना है, क्या आपके सुझाव हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। नमस्कार।